दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप SSC Constable GD 2023 के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे किस तरीके से भर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी डिटेल्स के साथ में फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको अपना फॉर्म भरना है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले Staff Selection Commission की ये ऑफिशियल साइट पर आना है। तो दोस्तों, फॉर्म भरने से पहले यहाँ पर आपको मैं इसकी कुछ डिटेल्स बता देता हूँ, फिर फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आपको notice of constable GD central arm police force 2024, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों ये SSC की साइट से ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं constable GD in central arm police force 2024। यहाँ पर दोस्तों दोस्तों यहाँ पर फॉर्म भरने की स्टार्ट डेट है 24/11/2023। आप इसे 31/12/2023 तक अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर इसकी लास्ट पेमेंट ऑनलाइन फ़ी 1/1/2024 तक आप जमा कर सकते हैं। और यहाँ पर आपका जो विंडो ऑफ करेक्शन की जो विंडो है वो 4/1/2024 से 6/1/2024 तक ओपन रहेगी। यहाँ पर schedule of computer based examination फरवरी और मार्च 2024 दिखा रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो पे स्केल की बात करें तो यहाँ पर पे लेवल थ्री का रहेगा। यहाँ पर इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये। यहाँ पर वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर जो है बीएसएफ की है, CISF, CRPF और SSB, ITBP, AR, SSB। यहाँ पर जो मेल कैंडिडेट और female candidate, SC, ST, OBC, EWS, UR सभी कैटेगरी की यहाँ पर टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल यहाँ पर छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पोस्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर इसकी एज लिमिट की बात करें तो आपको यहाँ पर मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 23 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आपकी एज 1/1/2024 के अकॉर्डिंग यहाँ पर काउंट की जाएगी। यहाँ पर जिसका डेट ऑफ बर्थ 2/1/2001 से 1/1/2006 के बीच में है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों एससी एसटी को 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ओबीसी को 3 ईयर्स और एक्स सर्विसमैन को 3 ईयर। तो यहाँ पर किस कैटेगरी को कितना एज रिलैक्सेशन मिलेगा यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर the candidate must have passed matriculation tenth class examination recognise board या यूनिवर्सिटी। आपको इस फॉर्म को भरने के लिए मिनिमम 10वीं क्लास पास होना ज़रूरी है। अगर आप 10वीं पास है तो ऑल इंडिया से मेल फीमेल इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं।
यहाँ पर दोस्तों फ़ी पेएबल, यहाँ पर अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है तो यहाँ पर आपको सौ रुपये की पेमेंट देना पड़ेगा। और यहाँ पर वोमेन कैंडिडेट या फिर एससी एसटी फीमेल कैंडिडेट है तो आपके लिए ये फॉर्म भरना फ्री है। तो आप ऑल इंडिया से हैं तो ये फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं फॉर्म फिल करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले इसकी ये साइट पर आना है। तो दोस्तों आपको फॉर्म भरने के लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से डायरेक्ट लिंक के द्वारा आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले न्यू यूज़र रजिस्टर्ड इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ से आपको अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। अगर रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आसानी से हो जाएगा। अगर आपका पहले से रजिस्ट्रेशन है तो आप यहाँ पर अपना यूज़र नेम, रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे, ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे, लॉगिन करेंगे। तो चलिए दोस्तों मेरे पास में ऑलरेडी है तो मैं आपको फॉर्म फिल करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर फिर आप जैसे ही लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर constable GD in central arm police force, तो एग्जामिनेशन 2024, तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा एप्लीकेशन स्टार्ट डेट 24/11/2023। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अप्लाई, इस पर आपको क्लिक करना है अप्लाई बटन पर। फिर आपके सामने यहाँ पर आपका जो फॉर्म है ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपकी जो जानकारी है वो रजिस्ट्रेशन पेज से ले ली जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ध्यानपूर्वक सेलेक्ट करना है। यहाँ पर दोस्तों अगर आप पहले से ESM serving in the arm forces, अगर आप पहले से सर्विस में हैं तो आप यहाँ पर यस करके उसकी डिटेल्स दे सकते हैं, नहीं है तो आपको नो पर टिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर वेदर सीकिंग एज रिलैक्सेशन, अगर आपको एज रिलैक्सेशन चाहिए तो यहाँ से आप यस करेंगे और यहाँ पर आप एस सी एस टी जो भी आपकी कैटेगरी है यहाँ पर अपना एज रिलैक्सेशन सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपको नहीं चाहिए आप तो नो पर टिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों are you national cadet corps NCC certificate holder, अगर आपके पास में एनसीसी का कोई भी सर्टिफिकेट है ए बी सी तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं और यहाँ पर कौन सा सर्टिफिकेट है वो सेलेक्ट करेंगे। अगर आप नहीं है आपके पास में तो नो पर टिक कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों प्रेफरेंस एग्जामिनेशन सेंटर्स, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले कौन सा अपना एग्जामिनेशन सेंटर चाहिए वो फर्स्ट में सेलेक्ट करेंगे। जो पहले सेलेक्ट करेंगे वही सबसे पहले मिलता है। उसके बाद में सेकंड सेलेक्ट करना है और यहाँ पर थर्ड सेलेक्ट करना है। तीनों अलग-अलग आपको चॉइस कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों medium of computer based examination CBE, आप कौन से मीडियम से कंप्यूटर एग्जामिनेशन देना चाहते हैं, आप हिंदी या इंग्लिश, वो यहाँ से अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे।
उसके बाद में यहाँ पर वेरीफाई सेलेक्ट करेंगे, medium of computer based examination. उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों स्टेट यूटी ऑफ डोमिसाइल, आपका कौन से स्टेट से डोमिसाइल बना है, कौन से स्टेट से आप हैं, वो यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पर दोस्तों डिस्ट्रिक्ट ऑफ डोमिसाइल, तो यहाँ पर कौन से डिस्ट्रिक्ट से आपका डोमिसाइल बना है वो यहाँ पर अपनी सिटी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर have you migrated from the state you, अगर आप दूसरे स्टेट से यहाँ पर माइग्रेट हुए हैं तो यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं हुए हैं तो आप नो पर टिक कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको तो दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यानपूर्वक अपना जो पोस्ट है उसका प्रेफरेंस देना है। यहाँ पर preference of post of CAPF organisation, तो यहाँ पर आपको ध्यानपूर्वक अपनी पोस्ट का प्रेफरेंस देना है। तो आपको नोटिफिकेशन में पढ़ लेना है सबसे पहले कि कौन सा पोस्ट कौन सी फोर्स में कितनी वैकेंसीज है, उसके हिसाब से आपको यहाँ पर अपनी प्रेफरेंस देना है। तो यहाँ पर पोस्ट डिटेल इस पर आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स मिल जाएगा ए नंबर पर, बी नंबर पर central industrial security force CISF मिल जाएगा, सी नंबर पे CRPF और डी पर SSB, ई पर ITBP और एफ पर AR और एच पर SSB। तो यहाँ पर ये ए बी सी डी, यहाँ पर दोस्तों मान लीजिए आपको यहाँ पर सबसे पहले CISF चाहिए तो यहाँ पर बी नंबर है तो यहाँ पर आपको बी नंबर डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको डी चाहिए तो डी डाल देना है, यहाँ पर एफ चाहिए तो एफ डाल देना है और यहाँ पर ए चाहिए तो ए डाल देना है। इसी प्रकार से आपको यहाँ पर सातों फोर्स का प्रेफरेंस दे देना है और यहाँ पर कंफर्म प्रेफरेंस देना है, दोनों में सेम डाल देना है। ये आपको अपने अकॉर्डिंग जो भी पहले प्रेफरेंस चाहिए वो पहले मिलता है, तो ये अपने हिसाब से डालिएगा, ध्यानपूर्वक पोस्ट में गलती नहीं करना। यहाँ पर दोस्तों फिर आपको हाईएस्ट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पर आपको आपकी जो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है, आप टेंथ पास है या ट्वेल्थ पास या ग्रेजुएशन, जो भी आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए आप मात्र टेंथ पास है तो यहाँ पर मैट्रिकुलेशन टेंथ क्लास पास वन, तो यहाँ पर ये सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप दसवीं पास है तो ये अपने अकॉर्डिंग आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद में डिटेल्स क्वालिफाई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पर टेंथ स्टैंडर्ड सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपका टेंथ क्लास पास्ड और यहाँ पर कौन सी ईयर में पास किया है वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली रजिस्ट्रेशन से आपकी डिटेल ले ली जाएगी। यहाँ पर आपका परसेंटेज डाल देना है, कितना परसेंटेज है आपका टेंथ में। अगर सी जी पी ए में आता है तो सी जी पी ए डालेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों do you want to make your personal information available for accessing job opportunities, तो यहाँ पर इस डिपार्टमेंट को आप अपनी पर्सनल डिटेल्स देना चाहते हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं देना चाहते हैं तो नो पर टिक कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों फिर आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। तो यहाँ पर अपलोड है फोटोग्राफ विथआउट स्पेक्टलेस कैप, अगर आपको कैप वगैरह नहीं लगाना है, आपको कलर फोटोग्राफ, पीछे का वाइट बैकग्राउंड और लेटेस्ट फ़ोटो ही यहाँ पर अपलोड करना है आपको। तो यहाँ पर जो आपका फ़ोटोग्राफ है 24 अगस्त 2023 से बाद का खिंचा हुआ होना चाहिए, यहाँ पर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आपका अलाउ फाइल साइज 20 से 50 के बी के अंदर में जेपीजी फॉर्मेट में रहेगा। यहाँ पर आपका फ़ोटोग्राफ का साइज़ इसी साइज़ में आपको अपलोड करना पड़ेगा। चॉइस फाइल पर क्लिक करेंगे, अपना फ़ोटो अपलोड करेंगे। यहाँ पर अपना सिग्नेचर 10 से 20 के बी के अंदर में अपलोड कर देना है। दोनों अपलोड होने के बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर वेरीफाई करना है कि आपने जो फ़ोटो खिंचाया है वो 24 अगस्त 2023 के बाद का होना चाहिए। तो यहाँ पर यस करेंगे और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों I agree button पर टिक करेंगे और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको जो अपनी सारी डिटेल्स है सही सही फिल करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको ये प्रीव्यू इस पर क्लिक करके एक बार प्रीव्यू चेकआउट कर लेना है। दोस्तों मैं माफ़ी चाहता हूँ क्योंकि इससे आगे की स्टेप आपको नहीं बता पाऊँगा, अभी सर्वर बहुत ज़्यादा डाउन चल रहा है। प्रीव्यू जैसे आप यहाँ पर चेक करेंगे उसके बाद में आपको सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपका फॉर्म फाइनली सबमिट हो जाएगा। अगर आपकी पेमेंट लग रही है तो आपको पेमेंट कर देना है और अगर आप S C S T female candidate है तो आपको पेमेंट नहीं करना है, पेमेंट नहीं लग रही है, फॉर्म भरना फ्री है तो उसका प्रिंट आउट निकाल के सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप SSC constable GD examination 2024 के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट रखें जिससे आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।